नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel ABS classes में। दोस्तों आज हम बात करेंगे मूलानुपाती सूत्र, Empirical formula। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एलेवेंथ chemistry की दृष्टि से। बात करते हैं ये इसका जो आता है कुछ टॉपिक हैं बीएससी फर्स्ट ईयर में, वो भी पूछे जाया करते हैं, लेकिन हमारा जो यहाँ का जो टॉपिक है वो आज का है एलेवेंथ chemistry का मूलानुपाती सूत्र। इसको निकालना कैसे है, क्या होता है, जैसे आता है कि पाँच नंबर से आ गया फिर तीन नंबर में, तो किस प्रकार से इसको लिखना है वो पूरा मैं आपको सिद्धांत, जो भी इसके रूल हैं और किसे कहते हैं, ठीक है, क्या है ये मूलानुपाती सूत्र, उसके बारे में बताऊंगा। तो यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। अब देखते हैं इसका मूलानुपाती सूत्र किस प्रकार से, कैसे कैसे इसको पढ़ना है और उदाहरण भी बताएंगे किस प्रकार से निकालना है, आणविक सूत्र भी आगे निकालेंगे। तो चलते हैं, देखते हैं। किसी यौगिक का मूलानुपाती सूत्र वह सूत्र है जो उस यौगिक के एक अणु में उपस्थित तत्वों के परमाणु परमाणुओं की संख्याओं का पारस्परिक सरल पूर्णांक अनुपात प्रदर्शित करता है। यह हो गया मूलानुपाती सूत्र। कह रहा है किसी यौगिक का मूलानुपाती सूत्र, मतलब जो मूलानुपाती सूत्र है वो क्या है, जो उस यौगिक की, मतलब कोई भी अपना यौगिक दिया है, ठीक है, कोई भी अपना यौगिक दिया है, उस यौगिक में जो अणु उपस्थित हैं, अलग अलग यौगिक के अणु उपस्थित हैं, एक अणु में उपस्थित तत्वों के जो तत्व उपस्थित हैं उसके जो परमाणु हैं, वो परमाणुओं की जो संख्या है किस प्रकार से है, प्रतिशत दिया होगा, लेकिन हमको अणुओं की जो है संख्या निकालना है, किस प्रकार से अणुओं की संख्या निकालना है, तो उसको कहते हैं मूलानुपाती सूत्र। मतलब जो सरलतम अनुपात देखेंगे कि लगभग ऐसे ही आएंगे, एक दो तीन या फिर एक एक चार सात ऐसे करके आते हैं, एक सरल अनुपात में आते हैं, वो कहलाता है मूलानुपाती सूत्र। इसके पहले अपन प्रतिशत संगठन पढ़ चुके हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यदि आप ना देखे हो तो प्लीज़ चैनल में जाके प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। यहाँ की बात कर रहा हूँ कि जैसे इसमें प्रतिशत दिए होंगे उसमें तो अपन प्रतिशत निकालना पड़ता था कौन कितने प्रतिशत है, लेकिन प्रतिशत यहाँ दिया होगा और इसके बाद हमें सरलतम अनुपात निकालना है। तो चलते हैं, देखते हैं उदाहरण। ये जो आपका किसे कहते हैं, मतलब ये जो इसकी जो परिभाषा है उसको आप लिख लीजिएगा, नोट डाउन कर लीजिएगा, पीडीएफ के लिए व्हाट्सएप पर संपर्क कर लीजिएगा। तो देखते हैं यहाँ पे उदाहरण दिए, उदाहरण अपन लेते हैं H G two C L two, ये कहलाता है मरकरी क्लोराइड, तो मर्क्यूरस क्लोराइड हो जाएगा और इसका जो मूलानुपाती सूत्र होता है वो एच जी सी एल होता है। ठीक है, बहुत ही सरल है।
उसके बाद अपन देखेंगे सेकंड देख लेते हैं, एस्टिक अम्ल ले लेते हैं C H three C double O H, ठीक है, C H three C double O H. अब इसका जो मूलानुपाती सूत्र है C H two O O होता है, सी एच टू ओ होता है, ठीक है, ये होता है मूलानुपाती सूत्र होता है इसका। मतलब कहने का अर्थ इसका ये है कि जो भी एक अपन यौगिक लेंगे उसमें विभिन्न प्रकार के जो तत्व के उपस्थित हैं उनके जो परमाणु की संख्या है वो एक न्यूनतम सरल अनुपात में होती है। बहुत ही सिंपल है, इसको इस प्रकार से लिखना है। एक बार स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा, टाइम अपन को दे रहे हैं ये। अब चलते हैं उदाहरण की ओर, एक उदाहरण समझ लेते हैं क्योंकि उदाहरण भी आता है लिखने के लिए, या फिर उदाहरण को आप समझ लेंगे तो किस प्रकार से निकालना है मूलानुपाती सूत्र, वो बहुत ही आसान तरीका हो जाएगा। जैसे इसमें क्वेश्चन दिया होगा, एक यौगिक में आयरन की मात्रा जो है, मतलब कि लोहे की मात्रा, एफ की मात्रा कह सकते हैं, होता है twenty point one five percent, मतलब बीस दशमलव एक पाँच परसेंट, और सल्फर दिया है ग्यारह दशमलव पाँच एक परसेंट, क्रिस्टल जल जो दिया है, जल दिया है बयालीस दशमलव तीन दो परसेंट। ऑक्सीजन अपना दिया है यहाँ पे, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन अलग से दिया है, वो है twenty three point zero two percent. इसके बाद अपना यहाँ पे जल हो गया और इधर ये, ठीक है। इसके बाद अपन देखते हैं वो क्या निकालना है, मूलानुपाती सूत्र निकालना है, मतलब कह रहा है यौगिक का मूलानुपाती सूत्र निकालिए। आगे बात करते हैं, देखते हैं कि इसमें जो कुछ इंपॉर्टेंट है जो कि दे देता है लेकिन कभी-कभी नहीं देता, तो भी बताने की वाली बात समझिएगा। देखिए यहाँ पे दिया है एफ ई छप्पन, मतलब ये जानते हैं क्या है, यह है परमाणु भार, परमाणु भार दिया है छप्पन, इसका हो गया छप्पन एफ ई का, और सल्फर का हो गया सोलह, ए, बत्तीस, और ऑक्सीजन का हो गया सोलह। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, परमाणु भार कैसे निकालना है टॉपिक में आप जाके हमारे चैनल में देख सकते हैं, सबसे पॉपुलर वीडियो। नेक्स्ट बात करते हैं इनको निकालना। यहाँ पे सिंपल मैं समझाए दे रहा हूँ, बाकी जो विधिवत तरीके से आप वहाँ देख सकते हैं वीडियो में। तो देखिए यहाँ पे एफ ई, एफ ई का होता है अट्ठाईस, परमाणु क्रमांक अट्ठाईस होता है, और जिस भी आ, कहें तो परमाणु जो संख्या यदि जिसकी सम, सम संख्या है तो उसका जो दुगुना अपन कर देते हैं वो उसकी परमाणु भार कहला जाती है। विषम संख्या यदि होगा तो उसके दोगुना में एक जोड़ देते हैं, ठीक है। तो अपन यहाँ पे देख लीजिए सल्फर का परमाणु क्रमांक सोलह होता है, परमाणु भार इसका बत्तीस होता है। ऑक्सीजन का परमाणु क्रमांक आठ होता है, इसका परमाणु भार बत्तीस होता है। लेकिन जो अपन यदि बात करते हैं कि विषम संख्या जैसे होते हैं, जैसे अपन के मान लीजिए कि ग्यारह हो गया तो ग्यारह का हमेशा ग्यारह दूना बाईस एक तेईस हो जाएगा, मतलब बाईस और एक हो जाएगा तो तेईस। ये परमाणु भार निकालने का बहुत ही आसान तरीका है, लगभग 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 ये जो है वो क्लियर माना जाता है।
ये है कि एग्जैक्ट इसमें नहीं आ पाएगा क्योंकि ऐसा कोई भी सूत्र अभी तक बना ही नहीं है, वो बहुत ही क्रिटिकल टाइम में बन सकता है। ठीक है, तो चलते हैं, हमको अपने जितना का ज़रूरत है उतने की ही बात करते हैं, ज़्यादा दिमाग लगाने की भी ज़रूरत नहीं है। इसके जो उदाहरण है इसको कैसे निकालना है इसका, इसके बारे में देखते हैं। अब देखते हैं इसका एक टेबल बना लेते हैं, मूलानुपाती सूत्र की गणना कैसे करना है। अपन का जो तत्व था यहाँ पे अपन सबसे पहले तत्व लेते हैं, उसके बाद यहाँ पे जो उसकी प्रतिशत मात्रा थी, प्रतिशत मात्रा पूरा एग्जैक्ट इसी तरह पेपर में करना है आपको, ताकि आपको पूरा का पूरा नंबर मिले। ठीक है, यहाँ पे परमाणु द्रव्यमान अपन लिखेंगे और यहाँ पे जो पूरा परमाणु द्रव्यमान सभी तत्वों करना है। यहाँ पे जो आपेक्षिक संख्या है परमाणुओं की, ठीक है, उसको निकालना है, कैसे निकालना है वो आप आगे आपको बता रहे हैं। ठीक है, परमाणुओं की आपेक्षिक संख्या, क्योंकि वीडियो लास्ट तक देखिए, स्किप करने पर आपको समझ नहीं आएगा, जो भी पढ़े रहेंगे सब डिस्टर्ब हो जाएगा और आप लास्ट में फिर वही जाके सोचेंगे यहाँ कि सब बन जाएगा बन जाएगा और लास्ट में नहीं बनता है। वो बहुत सारे स्टूडेंट की कहानी है। तो देखिए यहाँ पे जो तत्व अपन लिए थे, यहाँ पे आयरन लिए थे, ठीक है, एफ ई इसका जो है, और यहाँ पे सल्फर भी लिए थे, यहाँ पे लिख लेते हैं एच टू ओ लिए थे, क्रिस्टल जल, जल लिए थे, लेकिन वो कैसा था, क्रिस्टली था। बात करते हैं यहाँ पे अपन आयरन लिए थे, आयरन का कितना था परसेंटेज जो दिया था बीस दशमलव एक पाँच दिया था। सल्फर का अपना दिया था ग्यारह दशमलव पाँच एक दिया था। ऑक्सीजन का जो दिया था, ऑक्सीजन का वो था हमारा तेईस दशमलव जीरो दो था, ठीक है। और इसके बाद जो एच टू ओ दिया था, एच टू ओ अपन का दिया था वो था पैंतालीस दशमलव, ठीक है। इसका हम परमाणु द्रव्यमान पहले देखेंगे। परमाणु द्रव्यमान इसका होता है, ये कुछ क्वेश्चन में भी दिया होता है या फिर नहीं दिया रहता है तो आपको अपने से निकालना है, क्योंकि ट्रिक बता चुका हूँ, ठीक है। इसका जो अपन निकाल चुके हैं इसका छप्पन है, सल्फर का हो गया, इसका जो आयरन का छप्पन है, सल्फर का बत्तीस है, ऑक्सीजन का सोलह है और हमारा जल का जो है वो अठारह है। परमाणु की आपेक्षिक संख्या निकालना ये मैं लिख दिया हूँ, लेकिन लिखा इसलिए हूँ क्योंकि मैं एक वीडियो इसका बना चुका हूँ और धोखे से वो डिलीट हो गया है, इसलिए ये लिखा हुआ है, बाकी मैं इसको स्वयं लगाया था, ठीक है। फिर भी समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। इसमें जो प्रतिशत मात्रा है वो अपना दिया है बीस दशमलव एक पाँच और उसको परमाणु द्रव्यमान से डिवाइड करना है। परमाणु द्रव्यमान से अपन डिवाइड कर देंगे, यहाँ पे हमारा छप्पन था तो ये क्या आ जाएगा हमारा जीरो पॉइंट थ्री फाइव नाइन, ठीक है, ये आ जाएगा। उसी प्रकार सल्फर की बात करते हैं, बत्तीस है, बत्तीस को देखिए यहाँ पे जो प्रतिशत मात्रा है उसमें किसका डिवाइड करना है, परमाणु द्रव्यमान का, परमाणु द्रव्यमान का बत्तीस का डिवाइड कर देंगे तो वही आ जाएगा जीरो पॉइंट थ्री फाइव नाइन। इसके बाद यहाँ पे प्रतिशत मात्रा दिया है ऑक्सीजन का 16, तो तेईस दशमलव जीरो दो करके और 16 से डिवाइड कर देंगे तो आ जाएगा वन पॉइंट फोर फोर, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट देखिए यहाँ पे जल की मात्रा जो दिया है four point four, four five point forty five point three two का दिया है, जो परमाणु द्रव्यमान वो अठारह होता है, ठीक है ना, एटीन होता है, और इसका डिवाइड कर देंगे, दोनों का डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा टू पॉइंट फाइव वन एट। ये आ गया पूरा परमाणु की अपेक्षिक संख्या। बहुत ही सिंपल है, बहुत ही सरल है, लेकिन पाँच नंबर का पूछा जाता है, बहुत ही कठिन भी हो सकता है। क्यों? क्योंकि जब आपसे नहीं बनेगा तो जो भी चीज़ नहीं बनता वो कठिन होता है। जो भी चीज़ यदि आप करने लगेंगे तो बहुत सरल हो जाता है। तो देखिए यहाँ पे आगे देखते हैं कि इसका जो मेन होता है मूलानुपाती सूत्र निकालना। अभी तो हम अपेक्षिक संख्या निकाले हैं, मूलानुपाती सूत्र मतलब सरलतम अनुपात में देखना है किस प्रकार से सरलतम अनुपात में होती है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो सबसे न्यूनतम है, न्यूनतम हमारा यहाँ पे है zero point three five nine, इसके बाद ये दोनों बराबर हैं और ये थोड़ा इस इनसे बड़ा है और इसके बाद ये बड़ा, मतलब सबसे बड़ा ये है। तो अपन सबसे न्यूनतम वाले से सबको डिवाइड करना है। देखिए यहाँ का जो है zero point three five nine, इसको किससे डिवाइड करना है? इसको डिवाइड हमें करना है three zero point three five nine से ही करना है, ठीक है। इसको डिवाइड करना है zero point three five nine को zero point three five nine से ही करना है। इसके बाद यहाँ पे है वन पॉइंट फोर फोर, इसको डिवाइड किससे करना है? वही zero point three five nine जो सबसे छोटी है उसी से डिवाइड करना है। इसको भी कर दीजिए, टू पॉइंट फाइव वन एट को डिवाइड करना है zero point three five nine से। यहाँ पे आप डिवाइड करेंगे तो इसको ये तो एक हो जाएगा, ठीक है, इसका जो हो जाएगा वो भी एक हो जाएगा और इसका जो हो जाएगा वो चार हो जाएगा और इसको डिवाइड कर दीजिए तो तीन आठ तीन सत्ते इक्कीस, ठीक है ना, मतलब ये सात हो जाएगा। इस प्रकार से जो इसका अनुपात हो जाएगा वो एक अनुपात एक अनुपात चार अनुपात सात हो जाएगा, ठीक है। ये बहुत ही सिंपल है, इसको निकाल लेंगे, यहाँ पे लिख भी लेंगे, क्योंकि देखिए अभी तो हम मूलानुपाती सूत्र पढ़ रहे हैं, इसके बाद जो है अपन पढ़ेंगे अणुसूत्र, आणविक सूत्र कैसे निकालना है वो भी। तो मूलानुपाती सूत्र एक हमारा जो और नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा उसको भी देख लेंगे किस प्रकार से निकालना है, और इसके बाद अपन पढ़ेंगे आणविक सूत्र। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही सरल है। कुछ क्वेश्चन में ऐसे पूछा जाता है कि मूलानुपाती सूत्र ज्ञात कीजिए तथा उसका अणुसूत्र भी निकालिए। तो अणुसूत्र किस प्रकार से निकालना है वो मूलानुपाती सूत्र जब तक नहीं बनेगा हंड्रेड परसेंट आपसे आणविक सूत्र नहीं बनेगा, या फिर आणविक सूत्र आपसे बन जाएगा तो मूलानुपाती सूत्र अपने से बन जाएगा। यहाँ पे लिख लेंगे, एग्जाम है, एग्जाम में लिखना जितना अच्छा आप समझा सकते हैं उतना अच्छा समझाइए। अतः एफ ई एस का और ओ के परमाणुओं और एच टू ओ के अणुओं में हमारा अनुपात कितना हो गया, एक अनुपाते एक अनुपाते चार अनुपाते सात का अनुपात है, ठीक है, अनुपात है। इसलिए जो इस यौगिक का मूलानुपाती सूत्र हो जाएगा, इसलिए यौगिक का जो मूलानुपाती सूत्र हो जाएगा, यौगिक का मूलानुपाती सूत्र क्या हो जाएगा, हो जाएगा F E S O four. देखिए एफ ई एक है, एस एक है, ओ कितना है, फोर है, ठीक है, और फिर क्या कहा है, यहाँ सेवन हमारा हो जाएगा, क्योंकि ये जो सेवन है H two, H two कितना हमारा सेवन है, तो ये हो जाएगा हमारा मूलानुपाती सूत्र ये, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट है, और यदि समझ नहीं आएगा तो वीडियो को दोबारा देख लीजिएगा, बिल्कुल स्किप मत कीजिए, क्योंकि लास्ट में लास्ट तक समझ नहीं आएगा यदि तो फिर दिक्कत हो जाएगा, इसलिए वीडियो एक साइड से देखिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए जय हिंद। यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दीजिएगा पिछले जैसे ही स्टाइल, और अपना प्यार बनाए रखिएगा, पढ़ाई अच्छे से कीजिएगा। जय हिंद।